एक वक्त होता था जब लोगों का संबंध दिल से हुआ करता था लेकिन आज एक वक्त है लोग आपको तभी आद करते हैं जब उन्हें कोई काम होता है मतलब कहा जा सकता है कि ये दुनिया अब केवल स्वार्थ पर ठीकी हुई है जानते हैं जिस माता पिता ने हमें जन्व दिया है हम उनका कर्ज कभी भी आदा नहीं कर सकते हैं जिस गुरु जी ने हमें सिख्छा दी है हमें चलना सिखाया, हमें बोलना सिखाया हमें रहने का तरीका सिखाया हम कभी भी उनका कर जादा नहीं कर सकते हैं हमारे परिवार के सभी लोगों के बदोलत ही आज मैं कुछ बोल पा रहा हूँ आज मैं आपको कुछ सुना पा रहा हूँ और यदि आप भी कुछ कर पा रहे हो तो उसमें सबसे वरा योगदान आपके परिवार के लोगों का है इस वीडियो की माध्यम से मैं बस आपको ये कहना चाहता हूं कि आपके माता-पिता, आपके गुरुजन, या फिर आपके परिवार के सदस जिन्होंने भी आपके हित के लिए सोचा है जिन्होंने भी आपके लिए अच्छा सोचा है आपसे निवेदन है कि आप भी उनके वहलाई के बारे में जरूर सोचें और सबसे पहले आपने माता-पिता के सेवा में कभी कोई कमी ना करें वो आपको जो आदेश करें उनके पालन करना है क्योंकि यदि आज आप कुछ भी है तो किवल अपने माता-पिता के बदलत है और एक बात याद रखिए आप हर किसी का कर्ज अधा कर देजिएगा लेकिन आपके पास वो साहस नहीं है वो छमता नहीं है कि आप अपने माता-पिता का कर्ज अधा कर दो समझ आमें कभी भी कोई कमी मत रखो समझ गए न तो इस वीडियो में आज में बस इतना ही कहना चाहता हूं और यदि आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें कमेंट में बताएं और साथ ही साथ उन लोगों को भी भेजें जिनने अपने माता-पिता से जरा भी प्रे